आज का हमारा टॉपिक है Hyperbation. ये भी एक Figure of Speech है और English Literature में इस Figure of Speech का काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाया जाता है। तो हम कैसे Hyperbation के पोइट्री के अंदर या प्रोज के अंदर इस Figure of Speech का यूज़ कैसे जान पाएंगे कि इसमें हुआ है, तो उसी चीज़ को इजी वे में समझने के लिए इस वीडियो में हम बात करेंगे। फिलहाल चलते हैं और आपको बताते हैं कि Hyperbation क्या है। तो Hyperbation एक ग्रीक वर्ड से लिया गया है जिसका मतलब होता है ट्रांसपोजिशन। मीन्स कि किसी का पोजीशन किसी दूसरे को ट्रांसफ़र कर देना, यही इसका मतलब होता है Hyperbation का। तो इसमें क्या जनरली ट्रांसफ़र किया जाता है, तो मीन्स कि ग्रामेटिकली जो पोजीशन होता है, मीन्स कि जिस तरह से हम स्ट्रक्चर टेंसेस पढ़ते हैं, सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस इस तरह से, फिर प्रीपोजिशन आता है, ऑब्जेक्ट आता है, फिर अगर कुछ बच गया तो उसमें कॉम्प्लीमेंट लिखा जाता है, ठीक है। तो उस तरह का जो उसमें स्ट्रक्चर होता है उसी चीज़ को इन्वर्जन रूप में रेफर किया जाता है। मीन्स कि उस जो रेगुलर पैटर्न होता है, स्ट्रक्चर होता है, उसी चीज़ को ना फॉलो करते हुए Hyperbation का यूज़ करके पोइट्री के लाइंस या प्रोज के लाइंस लिखे जाते हैं, जिससे कि हम रेटोरिकली उस पोइट्री को पढ़ पाते हैं, सुनने में पोइट्री हमें अच्छा लगता है, उसके राइम्स दोनों मैच कर पाते हैं। सेंटेंसेस के जो पोइट्री के जो लाइंस होते हैं, अक्सर आपने देखा होगा कि राइमिंग वर्ड से एंड करते हैं, ठीक है। तो इसी का यूज़ करके Hyperbation का Figure of Speech का यूज़ करके ही उस पोइट्री को ज़्यादातर यूज़ में लाया जाता है, ठीक है। तो इस Figure of Speech का काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाया जाता है। तो इस चीज़ को जब आप, आपको मैं एग्जाम्पल से बताऊंगा तो आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाएगा। फिलहाल आपको जानना है कि कॉमन वर्ड का अरेंजमेंट किया जाता है इसमें, जिसमें किसी भी रूल को फॉलो नहीं किया जाता है ये ग्रामेटिकली, ठीक है। हमने आपको बताया कि ये एक Rhetorical Device है और ज़्यादा करके Rhetorical Device जो होते हैं उस पर ये एम्फेसिस होता है कि पोइट्री को रीड करने में या गाने में या सुनने में कैसे अच्छा लगे, मतलब कि राइमिंग वर्ड लगे, इसके लिए इस पर फोकस होता है और पोइट्री को लिखा जाता है। तो इसी में से Hyperbation भी आता है, इसका यूज़ किया जाता है इस तरह के रेटोरिकल पोइट्री बनाने या प्रोज बनाने में। इसमें क्या होता है कि नॉर्मल पोजीशन को डिफरेंटली अरेंज करके लिखा जाता है। और जो हमने अभी आपको बताया कि जो रेगुलर ग्रामेटिकली जो ऑर्डर होता है, मीन्स कि स्ट्रक्चर होते हैं टेंसेस के, वो ग्रामेटिकली जो ऑर्डर होता है उसको फॉलो नहीं किया जाता है, बल्कि उसके उल्टा लिखा जाएगा, या उस राइमिंग वर्ड को उस तरह से राइमिंग एंड करने के लिए पोइट्री के लाइंस में इस तरह का यूज़ करके इनवर्स में भी लिखा जाता है। अब इसी चीज़ को मैं एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ। जैसे इस रेगुलर ऑर्डर को देखिए, जैसे राम इज़ मोस्ट डेंजरस, इस तरह का सेंटेंस होता है। अगर हम इसको Hyperbation का यूज करके अगर लिखें तो इरेगुलर ऑर्डर में होगा मोस्ट राम, राम डेंजरस इज, ठीक है। तो इसमें अगर हमको Rhetorical Device के रूप में इसमें इज को राइमिंग वर्ड बनाना था तो इसको हम एंड में लिख दिए। अगर हमको डेंजरस को बनाना होता तो लास्ट में इसको डेंजरस में लिख देते, ठीक है। तो मीन्स कि किसी भी अरेंजमेंट में लिख सकते हैं Hyperbation Figure of Speech को यूज करके, ठीक है। अक्सर आपने पोएट्री में इस Hyperbation का Figure of Speech का यूजेस देखा होगा कि कैसे किसी पोएट्री में इस तरह के Rhetorical Devices का यूज किया जाता है और मोस्ट प्रोबेबली हर पोएट्री में इसका यूज किया ही जाता है। तो आपको ईजिली आप इस चीज़ को फाइंड कर सकते हैं। बहुत ही आसान है समझना इस चीज़ को, बस आपको याद रखना है कि Hyperbation ग्रामेटिकली स्ट्रक्चर को फॉलो ना करके इर्रेगुलर ऑर्डर में पोएट्री या प्रोज को रेटोरिकल बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। अब कुछ और पॉइंट देख लेते हैं जो कि आपको याद रखना है हमेशा। Word are not arrange in their normal order, ये कभी भी नॉर्मल ऑर्डर में अरेंज नहीं किया जाएगा। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरह के जो पॉइंट हैं इनको याद रखिए, क्योंकि इस तरह से क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। It is classified as a figure of disorder, इसको फिगर ऑफ डिसऑर्डर में क्लासीफाई किया गया है इस Figure of Speech को। ये एक रेटोरिकल इफेक्ट के लिए एम्फेसिस करता है उस Figure of Speech में से। मीन्स कि बहुत सारे फिगर ऑफ स्पीचेज हैं जो कि Rhetorical Devices के रूप में यूज़ किए जाते हैं, जिनका एम्फेसिस होता है कि कैसे पोएट्री के राइम्स को, लाइंस को, उनको रेटोरिकल बनाया जा सके, राइम्स को गाने लायक बनाया सके, मतलब कि पोएट्री को किस तरह से हम आ, लिखें कि वो सुनने में अच्छा लगे, गाने में अच्छा लगे, इस तरह का, ठीक है। हमने, आपने अक्सर देखा होगा किसी शायरी बोलते हुए या पोएट्री के बोलते हुए, तो उसके जो लास्ट में एंड, एंड में जो आपके लिए आपके सामने आता होगा, जो राइम स्कीम जो होता है मैच करता है, ठीक है। तो उसी चीज़ को क्रिएट करने के लिए Hyperbation का यूज किया जाता है। और ये इंटरप्ट करता है नेचुरल फ्लो ऑफ सेंटेंसेस को, ठीक है। जो नेचुरल फ्लो ऑफ सेंटेंसेस होता है उसी चीज़ को इंटरप्ट करता है, रोकता है। और इस चीज़ को बेहतरीन तरीके से इन्फ्लेक्टेड लैंग्वेजेस में यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि हम आ, आ, बहुत सारे चीज़ों में, आपने भी YouTube चैनल पे आपने बहुत सारे चैनल देखे होंगे जिन्होंने इसी Figure of Speech को यूज़ करके बहुत सारे डायलॉग क्रिएट किए होते हैं।
एग्जाम्पल के लिए आपको बताते हैं, अमित भड़ाना नाम का आपने चैनल देखा होगा, उनके YouTube पर जो भी वीडियोज़ आते हैं उनमें जनरली Hyperbation का यूज़ किया ही जाता है। उम्मीद है आपको Hyperbation बिल्कुल समझ में आया होगा, लेकिन अगर क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं तो पोइट्री के लाइन के अलावा इन पॉइंट्स को भी याद रखिएगा कि ये किस क्लासिफाइड में आता है, ये किस तरह का डिवाइस है, तो रिट्रोकिल, Rhetorical Device है, ठीक है। इस तरह के आपसे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। तो अब लिटरेचर में देखते हैं कि Hyperbation का किस तरह से यूज होता है। ये वेस्टलैंड का लाइन है, देख सकते हैं आप, फर्स्ट के लाइन और सेकंड के लाइन में कवरिंग और फीडिंग, ठीक है, तो ये बनाने के लिए यूज़ किया गया और इस तरह का राइम्स को मिलाने के लिए इस तरह का लिखा गया, ठीक है। फिर देख सकते हैं फोर्थ लाइन में ओनली और फिर नीचे से थर्ड लाइन में ओनली, ओनली ओनली को आ, मिलाया गया। क्या आप देख सक, ध्यान दीजिएगा तो आपको लगेगा कि कैसे पोएट्री में ये स्ट्रक्चर जो रूल्स हैं, जो ग्रामेटिकली जो स्ट्रक्चर को फॉलो किए जाते हैं, तो उस चीज़ को फॉलो कहीं भी किसी भी लाइन में फॉलो नहीं किया गया है। और इस चीज़ को आप भी समझ रहे होंगे। नीचे के भी लाइंस में लास्ट के लाइन और उससे सेकेंड लास्ट के जो लाइन में है रॉक रॉक, ठीक है, रेड रॉक रेड रॉक, तो इस तरह से यूज किए जाते हैं। टी एस इलियट ने इस वेस्टलैंड के अपने पोएट्री के लाइंस में ये Hyperbation को यूज़ किया है, उसका एग्जाम्पल हमने लिया है। मैक्सिमम आपको किसी भी पोएट्री के अंदर ये चीज़ आपको मिल जाएगा, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अगर हम, अगर ये वीडियो मेरा तरीका समझाने में पसंद आता है, मेरा काम पसंद आता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लोगों तक शेयर करिए। जय हिंद दोस्तों।